Hello everyone, welcome to Tejas career academy. Guys आज है एटीन्थ ऑफ मार्च और आज हम देखेंगे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। साथ ही साथ जो भी आपको कमेंट बॉक्स में पिन कमेंट दिखता है वहाँ पे एक बार आप जरूर विजिट कीजिएगा, ठीक है। उसमें एक लिंक मेंशन किया गया होगा, वहाँ आप जरूर विजिट कीजिएगा। ओके, चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन का। सबसे पहले हम यहाँ पर देखेंगे क्वेश्चन में मेंशन किया गया है सुपर मॉडल इंडिया का खिताब राज्य के किस व्यक्ति को दिया गया। तो सुपर मॉडल इंडिया ऑर्गेनाइज कहाँ हुआ, तो सबसे पहले याद रखना है राज्य स्तर पर, राज्य स्तर पर, ठीक है। ये राज्य स्तर मतलब सीजी लेवल पे, ठीक है, सीजी लेवल, सीजी लेवल पे अगर हम बात करें ऑर्गेनाइज कहाँ किया गया था, तो अंबिकापुर में। कहाँ पे? अंबिकापुर में, ठीक है। कौन था ऑर्गेनाइजर, तो याद रखना है आपको, याद रखना है आपको प्रिंस नरूला, प्रिंस नरूला, ठीक है, और शिवेंद्र प्रताप सिंह, ठीक है, याद रखिएगा शिवेंद्र सिंह। इन दो लोगों के द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया था। कौन यहाँ पर कौन जीता है इस खिताब को, सुपर मॉडल इंडिया का खिताब को, तो याद रखना है वर्ष 2023 का, वर्ष 2023 का मनेन्द्रगढ़, मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर डिस्ट्रिक्ट के मनेन्द्रगढ़ की रहने वाली राशि पनिका, याद रखना है आपको राशि पनिका, राशि पनिका जो है सुपर मॉडल इंडिया खिताब 2023 जीती है, ठीक है। कहाँ की रहने वाली है? मनेन्द्रगढ़ की, ठीक है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो साक्षी उपाध्याय और डिम्पल ठाकुर, ये दोनों क्या है, ये दोनों ऑलरेडी, ऑलरेडी इंडिया लेवल पे यानी कि नेशनल लेवल पे, राष्ट्रीय स्तर पे अलग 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 खूबसूरती प्रतियोगिताओं में भाग ले चुकी हैं। क्लियर रहेगा। जानवी सोनी रिसेंटली छत्तीसगढ़ का प्रतिनिधित्व करी थी इंडिया लेवल पे। तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर क्या बन जाएगा, करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा ए, ठीक है, क्लियर रहेगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, जल प्रहरी सम्मान से राज्य के किस व्यक्ति को सम्मानित किया जाएगा? तो जल प्रहरी याद रखना है, जल प्रहरी किसके लिए? जल संरक्षण, जल संरक्षण, जल संरक्षण के लिए जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा, जल शक्ति, जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा छत्तीसगढ़ के, छत्तीसगढ़ के विपिन दुबे को, याद रखना है आपको, विपिन दुबे जी को जल प्रहरी सम्मान से सम्मानित किया जाएगा, ठीक है। कौन सा सम्मान? जल प्रहरी सम्मान से सम्मानित किया जाएगा। इसके अलावा अगर आपको याद रखना है तो डॉक्टर सुरेंद्र दुबे, सुरेंद्र दुबे को हाल ही में विप्रकुल गौरव सम्मान, ठीक है, विप्रकुल, विप्रकुल गौरव सम्मान से सम्मानित किया गया था। विप्रकुल गौरव सम्मान से सम्मानित किया गया था। कब किया गया था?
संत श्री पवन दीवान जी के स्मृति में, ठीक है। इसके अलावा आपको याद रखना है, इसके अलावा आपको याद रखना है कि विपिन दुबे जी को, विपिन दुबे जी को जल संरक्षण के लिए वाटर हीरो, ठीक है, जल संरक्षण के लिए ऑलरेडी नेशनल लेवल पे वाटर हीरो, वाटर हीरो के सम्मान से सम्मानित किया जा चुका है, ठीक है, वाटर हीरो का सम्मान इनको दिया जा चुका है, क्लियर रहेगा। इसके अलावा आईआईटी रुड़की के द्वारा, आईआईटी रुड़की के द्वारा रेन वाटर हार्वेस्टिंग में लाइफ टाइम, ध्यान रखिएगा, लाइफ टाइम अवार्ड दिया गया है, ठीक है, लाइफ टाइम फेलो अवार्ड। कौन सा award? Life time fellow award, life time fellow award दिया जा चुका है। क्लियर रहेगा, क्लियर रहेगा। तो आपको याद रखना है कि विपिन दुबे जी को, विपिन दुबे जी को जल प्रहरी सम्मान से सम्मानित किया जाएगा। कब किया जाएगा अब बात आती है, तो याद रखना है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मार्च को, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मार्च को जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा न्यू दिल्ली में, न्यू दिल्ली में, न्यू दिल्ली में वाटर कंजर्वेशन पे यानी जल संरक्षण के ऊपर एक संगोष्ठी आयोजित की जाएगी, उसी में इन्हें जल प्रहरी सम्मान से सम्मानित किया जाएगा। करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा यहाँ पर आपका बी, ठीक है। आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है गजरथ महोत्सव का आयोजन राज्य के किस स्थान पर किया जा रहा है? गजरथ महोत्सव, पहले आपको याद रखना है कि ये गजरथ महोत्सव संबंधित किससे है, तो याद रखना है गजरथ महोत्सव जो है जैनिज्म से संबंधित है, महोत्सव जैन धर्म से संबंधित है। क्लियर रहेगा, जैन धर्म से संबंधित है, ठीक है। आचार्य विद्यासागर जी, आचार्य, ठीक है, जैन धर्म में अभी आचार्य विद्यासागर महाराज, विद्यासागर महाराज जो है आदिनाथ के, ठीक है, जैनों के प्रथम धर्म गुरु की अगर हम बात करें, प्रथम धर्म गुरु में अगर आप देखेंगे, प्रथम तीर्थंकर की बात करूं मैं तो ऋषभ देव देव जी के, याद रखिएगा ऋषभ देव, हाल ही में ऋषभ देव जी का 16 मार्च को जन्मतिथि, जन्मतिथि था, यानी कि जन्म दिवस था। इसके अलावा अगर आप बात करेंगे तो ऋषभ देव जी के पंचकल्याणक, पंचकल्याणक हेतु, पंचकल्याणक हेतु ये गजरथ महोत्सव का आयोजन किया जाएगा। कहां पे आयोजन होगा? आयोजन होगा अमरकंटक में, ध्यान रखिएगा अमरकंटक में। क्लियर रहेगा। क्या होगा तो याद रखिएगा कि ऋषभ देव जी का, ऋषभ देव जी का प्रतिमा का, प्रतिमा का स्थापना की जाएगी, यानी प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी। प्राण प्रतिष्ठा कितने सालों बाद, कितने सालों से वेट चल रहा था, 20 सालों के बाद प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी और 30 टन वजन के, 30 टन वजन के कमल बनाए गए हैं, ठीक है, कमल बनाया गया है और इसी कमल पे ऋषभ देव जी की प्रतिमा स्थापित की जाएगी। ऋषभ देव जी जैन धर्म के पहले तीर्थंकर हैं, फर्स्ट तीर्थंकर हैं, इनका प्रतीक चिन्ह क्या है? तो जैसा नाम है ऋषभ, ऋषभ मीन्स क्या होता है? बैल, ठीक है, ऋषभ। मोस्टली अगर आप देखेंगे तो एक, तेईस और चौबीस को ही मोस्टली फेवर किया जाता है। तो तेईस में कौन है? पार्श्वनाथ। पार्श्वनाथ जी का पार्श्व मीन्स क्या होता है? फन, ठीक है, पार्श्व मीन्स क्या होता है? फन। तो फन किसका होता है? सर्प का। तो याद रखिएगा इनका प्रतीक चिन्ह सर्प है। चौबीसवें तीर्थंकर भगवान महावीर, ठीक है, महावीर, महावीर मतलब सबसे ज्यादा ताकतवर, तो इनका प्रतीक चिन्ह क्या है? सिंह। याद रखिएगा इनका प्रतीक चिन्ह क्या है? सिंह। तो आप ऐसे थोड़ा सा लॉजिकली यहाँ पर आप लगा सकते हैं। इसके अलावा आदिनाथ जी, नेमीनाथ जी, बहुत सारे यहाँ पे टोटल 24 तीर्थंकर हैं, उन सभी के प्रतीक चिन्ह भी अलग-अलग हैं, बट आपको यहाँ पे मेनली तीन को याद रखना है। तो पूछा जा रहा था गजरथ महोत्सव का आयोजन राज्य के किस स्थान पर किया जा रहा है, तो अमरकंटक, ठीक है, अमरकंटक कहाँ पे है अमरकंटक? पेंड्रा रोड, ठीक है, कौन सा जिला? गौरेला पेंड्रा मरवाही। नेक्स्ट है आपका प्राकृतिक पेंट उत्पादन के लिए छत्तीसगढ़ में कितने औद्योगिक इकाई शुरू किए गए हैं? तो प्राकृतिक पेंट उत्पादन का क्या मतलब हुआ? गोबर से पेंट बनाना, ठीक है, गोबर से पेंट बनाना, गोबर से पेंट बनाने का काम कितने उत्पादन शुरू हो की गई है अभी? तो एट प्रेजेंट टोटल नाइनटीन यूनिट्स जो है स्टार्ट किए जा चुके हैं। टोटल प्रपोज्ड कितने हैं? 45, 45 में से 19 ऑपरेट, ऑपरेशन में। क्लियर रहेगा, क्लियर रहेगा। इसके अलावा राज्य के सभी शासकीय, सभी शासकीय भवन, चाहे वो स्कूल हो या कोई भी गवर्नमेंट ऑफिस हो, सभी को गोबर के पेंट से पेंट किया जाना है। क्लियर रहेगा ये बात। इसके अलावा आपको एक चीज और ध्यान रखना है कि टोटल अभी तक कितना प्रोडक्शन हुआ है पेंट का, तो 44,160 लीटर, 44,160 लीटर प्रोडक्शन हो चुका है इन सभी यूनिट से। और इन 44,160 में से टोटल छब्बीस हजार, छब्बीस हजार दो सौ बानवे लीटर सेल हो चुका है। कितना? छब्बीस हजार दो सौ बानवे लीटर सेल हो चुका है। और इन सभी में अगर हम स्वयं सहायता समूहों के टोटल अगर आप देखेंगे तो स्वयं सहायता समूहों के यहाँ पर इनकम की बात की जाए, आय जो हुई है वो हुई है आपकी टोटल अप्रॉक्स 48 लाख रुपीस का, 48 लाख रुपीस, ठीक है, गौठानों को इससे लाभ हुआ है। तो क्वेश्चन में था कितने औद्योगिक इकाई शुरू किए गए हैं, तो शुरू किए गए हैं 19, प्रपोज्ड कितने हैं 45। क्लियर रहेगा, क्लियर रहेगा, करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा डी। अगला क्वेश्चन है international economic research journal central banking द्वारा भारतीय रिजर्व बैंक के किस गवर्नर को वर्ष 2023 के लिए governor of the year award से सम्मानित किया गया है? तो याद रखना है आपको governor of the year award, governor of the year award में क्या होता है कि कठिन समय में भी, यानी कि विपरीत परिस्थितियों में भी बेहतर लीडरशिप, ठीक है, परिस्थितियों में बेहतर नेतृत्व के लिए, क्लियर? बेहतर नेतृत्व निभाने वाले जितने भी गवर्नर हैं ऑल ओवर वर्ल्ड में अलग अलग बैंकों के, उन सभी बैंकों के अगर हम बात करें नेशनलाइज्ड बैंकों के गवर्नर में से एक को governor of the year award से सेलेक्ट सम्मानित किया जाता है। तो वर्ष 2023 के लिए 2023 के लिए भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर शशिकांत दास जी को, ध्यान रखना है आपको, शशिकांत दास जी को governor of the year award से सम्मानित किया गया है। इसके अलावा bank of the year award national bank Ukraine को दिया गया है, यह भी आप याद रखेंगे, ठीक है। National bank bank of Ukraine को दिया गया है, नेशनल बैंक ऑफ यूक्रेन को दिया गया है। क्लियर रहेगा? क्लियर रहेगा। चलिए अब बात आती है कि शशिकांत दास कौन से नंबर के ऐसे गवर्नर हैं जिनको यह सम्मान दिया गया है। तो अभी तक सिर्फ दो ही भारतीय ऐसे हुए हैं गवर्नर आरबीआई के जिनको governor of the year award से सम्मानित किया गया है, ठीक है। पहले आपके हो गए मनमोहन सिंह जी, मनमोहन सिंह जी, और दूसरे हो गए आपके शशिकांत दास। क्लियर रहेगा? शशिकांत दास ये दूसरे ऐसे गवर्नर हैं जिनको governor of the year award से सम्मानित किया गया है। तो करेक्ट ऑप्शन क्या बन जाएगा? करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा आपका ए, ठीक है। राज्य के कितने जिलों का चयन भारत सरकार के विदेश व्यापार निदेशालय द्वारा एक्सपोर्ट हब के लिए किया गया है? तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि भारत में कितने जिलों का चयन एक्सपोर्ट हब के लिए हुआ है। भारत में भारत में आजादी के अमृत महोत्सव के लिए उपलक्ष्य में 75 जिलों का एक्सपोर्ट हब के रूप में सिलेक्शन हुआ है और 75 जिलों में से छत्तीसगढ़ के कॉन्टेक्स्ट में अगर हम बात करें तो छत्तीसगढ़ के दो जिले कौन कौन से? दुर्ग और रायपुर, ठीक है, दुर्ग और रायपुर। विदेशों में निर्यात के लिए, विदेशों में निर्यात के लिए प्रोडक्ट को, इंडियन प्रोडक्ट्स को या फिर स्टेट लेवल के प्रोडक्ट्स को विदेशों में भेजने के लिए विदेश व्यापार निदेशालय की बात करें अगर हम, तो विदेश व्यापार निदेशालय के द्वारा दो जिलों को, दो जिलों को एक्सपोर्ट हब के रूप में डेवलप किया जाएगा। दो जिलों को एक्सपोर्ट हब के रूप में, एक्सपोर्ट हब के रूप में डेवलप किया जाएगा। क्लियर रहेगा? राज्य के दो जिले दुर्ग और रायपुर। करेक्ट ऑप्शन क्या बनेंगे? करेक्ट ऑप्शन बन जाएंगे यहाँ पे आपके डी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ प्रदेश में अपराध पर नियंत्रण रखने के लिए किस जिले में फोरेंसिक साइंस लैबोरेटरी कॉलेज की स्थापना की जाएगी? तो पहली चीज आपको यहां पर याद रखना है कि अपराध पर नियंत्रण के लिए सबसे पहले साइबर थाने के बारे में, साइबर थाने, ठीक है, साइबर थानों के बारे में अगर हम आपसे बात करें तो इनिशियली तीन जिलों में साइबर थाने की बात की गई है। बजट में तीन जिलों में साइबर थाने के बारे में बात की गई है, कहां पे? रायपुर, बिलासपुर और दुर्ग में, ठीक है, यानी कि दुर्ग, रायपुर, बिलासपुर। इसके अलावा रेंज मुख्यालय की अगर हम बात करें तो पांच रेंज हैं अपने यहाँ, पांच रेंज मुख्यालय में साइबर थाने स्थापित किए जाएंगे। पांच रेंजों में मुख्यालयों में यहाँ पर साइबर थाने स्थापित किए जाएंगे। इसके अलावा आपको एक चीज और ध्यान रखना है कि dial, dial double one two, dial double one two, डायल 112 ये अभी तक कितने जिलों में चलाया जा रहा था? अभी तक 11 जिलों में चलाया जा रहा था, लेकिन अब इसका एक्सटेंशन 19 अतिरिक्त जिलों में हो गया है। तो अब इसका जो दायरा हो गया है यानी कि बढ़ा करके 28 जिलों तक बढ़ा दिया गया है। ध्यान रखिएगा, अब 28 जिलों में डायल डबल वन टू यानी कि 112 का दायरा बढ़ा दिया गया है, क्षेत्र विस्तार किया गया है। अब हम आते हैं क्वेश्चन पे, पूछा गया है फोरेंसिक साइंस लेबोरेटरी कॉलेज की स्थापना की जाएगी, तो याद रखना है दुर्ग जिले में, ठीक है, याद रखना है आपको दुर्ग जिले में फोरेंसिक साइंस लेबोरेटरीज की स्थापना की जाएगी। क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है? चलिए आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन पे। साझा बौद्ध विरासत पर ध्यान से देखिएगा, साझा बौद्ध विरासत पर शंघाई सहयोग संगठन की अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन की मेजबानी किस देश द्वारा की गई? शंघाई सहयोग संगठन पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन, ठीक है, कंडीशन क्या रखी गई थी? साझा यानी कोऑपरेटिव बुद्धिस्ट हेरिटेज, ठीक है, तो याद रखना है यहाँ पे साझा बौद्ध विरासत एससीओ शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन, जिसकी हेडक्वार्टर बीजिंग में है, हेडक्वार्टर बीजिंग में है, और अभी तक आठ स्थायी सदस्य थे, नौवां सदस्य बनने जा रहा है ईरान, और इस साल भारत की अध्यक्षता में ईरान जो है इसका स्थायी सदस्य बनेगा। इसके अलावा तीन ऑब्जर्वर कंट्री अफगानिस्तान, बेलारूस और मंगोलिया, ठीक है, अफगानिस्तान, बेलारूस और मंगोलिया। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो डायलॉग पार्टनर्स में अर्मेनिया, अजरबैजान, तुर्की, अफ-, अफगानिस्तान, ये सारे के सारे क्या हैं, डायलॉग पार्टनर्स में है। क्लियर रहेगा। नेक्स्ट आता है यहाँ पे कि साझा बौद्ध विरासत का पर्पस क्या है। पर्पस है विश्व में जितने भी संस्कृति हैं, ठीक है, सभी संस्कृतियों का आदान प्रदान करना, संस्कृति का विस्तार, विस्तार और बदलाव और एक्सचेंज, ठीक है, एक्सचेंज, संस्कृतियों से रूबरू कराने और सांस्कृतिक महत्व को बढ़ाने के लिए बौद्ध विरासत का, बौद्ध विरासत पर शंघाई सहयोग संगठन के अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन की मेजबानी भारत ने किया है। याद रखिएगा, भारत ने किया है। सत्रह मार्च को, 17 मार्च को वाराणसी में, याद रखना है आपको, वाराणसी में एससीओ के पर्यटन मंत्रियों का, ठीक है, टूरिज्म मिनिस्टर्स का, पर्यटन मिनिस्टर की अगर हम बात करें, पर्यटन मंत्रियों के बारे में बात करें तो जितने भी एससीओ के मेंबर हैं, मेंबर की अगर हम बात करें तो पर्यटन मंत्रियों की बैठक वाराणसी में हुई और वाराणसी को ही, वाराणसी को ही एससीओ का पहला अगर आप देखेंगे तो सांस्कृतिक राजधानी के रूप में चुना गया है वर्ष 2023 के लिए, वर्ष 2023 के लिए। क्लियर रहेगा इतना इंफॉर्मेशन, तो करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा आपका सी, that is Bharat. ठीक है, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश द्वारा विश्व का पहला कार्बन डाइऑक्साइड का कब्रिस्तान बनाया गया है? तो कार्बन डाइऑक्साइड कब्रिस्तान का क्या मतलब होता है? CO2 graveyard, CO2 graveyard, ठीक है, CO2 graveyard. तो याद रखना है आपको कि जिस तरीके से विश्व में CO2 का प्रोडक्शन बढ़ रहा है, प्रोड्यूशन बढ़ रही है, उसके, उसी के उपलक्ष्य में डेनमार्क ने, ध्यान रखेंगे आप, डेनमार्क ने नॉर्थ सी में, नॉर्थ सी, नॉर्थ सी में 1800 मीटर डेप्थ पे, डेप्थ पे एक ऐसा टैंक बनाने जा रहा है जहां पे पूरे वर्ल्ड से, वर्ल्ड से सीओटी को, अ, CO2 को इंपोर्ट करके यहां पर उसको स्टोर करेगा, ठीक है, स्टोरेज बनाएगा। और ऐसा करने वाला विश्व का पहला देश बन गया है डेनमार्क। नॉर्थ सी यानी कि अगर आप देखेंगे आर्कटिक सर्कल साइड में, ठीक है, आर्कटिक सर्कल साइड में, यानी सबसे नॉर्दर्न में जब आप देखेंगे तो ग्रीनलैंड है, ग्रीनलैंड से जस्ट नीचे आपको डेनमार्क दिखेगा। तो डेनमार्क जो है नॉर्थ सी से 1800 मीटर डेप्थ में क्या करेगा, एक स्टोरेज का बनाएगा जहां पे CO2 को दफनाया जाएगा। इसीलिए इसको कार्बन डाइऑक्साइड का कब्रिस्तान कहा गया है। और पहला देश कौन सा है, डेनमार्क। तो करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा यहां पर आपका ए। क्लियर रहेगा। चलिए क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ राज्य सरकार द्वारा मोती उत्पादन को बढ़ावा देने हेतु कितने उत्पादन और प्रशिक्षण केंद्र शुरू किए गए हैं? तो पहली चीज आपको जानना है मोती उत्पादन, तो मोती मतलब पर्ल प्रोडक्शन, ध्यान रखिएगा पर्ल प्रोडक्शन, ठीक है, पर्ल प्रोडक्शन कहां से आता है पर्ल? पर्ल आता है सीप से, ठीक है, सीप से मोती बनाने का काम, क्लियर रहेगा। सीप से मोती बनाने के लिए पांच केंद्र, प्रशिक्षण केंद्र और साथ ही साथ यहां पर प्रोडक्शन केंद्र बनाए जाएंगे। कौन से जिले में शुरुआत होगी इसकी? बालौदा बाजार से, ठीक है, बलौदा बाजार से। अब बलौदा बाजार में कहां कहां पे रहेगा? तो इनिशियल अमाउंट जो होगी इन्वेस्टमेंट 6 लाख रुपए की सेटअप की जाएगी, यानी सीप की खेती की जाएगी। खेती के साथ साथ प्रशिक्षण और उसके गुणवत्ता के जांच के लिए प्रशिक्षण, गुणवत्ता जांच और साथ ही साथ इसका किस तरीके से मार्केटिंग की जाए, इस बारे में, इस बारे में राज्य सरकार जो है प्रशिक्षण देगी किसको, वहां पे सीप की खेती करने यानी मोती की खेती करने वाले लोगों को। क्लियर रहेगा, क्लियर रहेगा। कौन कौन सी जगह पे खोले जाएंगे? चिरचिरा, ठीक है, ठीक है, याद रखिएगा आप कौन कौन सा है, चिरचिरा, डंडनी, ठीक है, डंडनी, तिल्दा, ठीक है, तीन हो गए तिल्दा। तिल्दा के बाद अगर हम आपसे बात करें तो खम्हारडी और कसियारा, ठीक है, दो और नाम याद रखिएगा, खम्हारडी, खम्हारडी और कर कसियारा, कसियारा, ठीक है, कसियारा। ये पांच जगहों पे प्रशिक्षण केंद्र और आपका क्या होगा, ध्यान रखिएगा, यहाँ उत्पादन केंद्र की स्थापना की गई है। क्लियर, करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा यहाँ पर आपका बी। तो गाइस ये था आज का सेशन। अब बारी आपके स्टूडेंट धर्मा की। स्टूडेंट धर्मा की क्वेश्चंस में आज का क्वेश्चन है, आतंकवाद से प्रभावित देशों की सूची में भारत किस स्थान पे है? ध्यान से देखिएगा, आतंकवाद से प्रभावित देशों की सूची में भारत किस स्थान पर है, ठीक है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है। सबसे टॉप पे कौन सा है, यानी रैंक वन पे, याद रखिएगा अफ्रीकन कंट्री जिसका नाम है बुर्किना फासो, ठीक है। इसके अलावा अफगानिस्तान, अफगानिस्तान, ठीक है, अफगानिस्तान अभी के बारे में बात करें तो ये रैंक वन में आता है। दूसरे नंबर पे बुर्किना फासो, तीसरे नंबर पे सीरिया, सीरिया, इसके बाद इराक, इराक, नाइजीरिया, नाइजीरिया, ठीक है, ऐसे ही आपको उसके बाद पाकिस्तान का नंबर आ जाता है, पाकिस्तान के बाद म्यांमार, ठीक है, फिर आते हैं आपके रिमेनिंग कंट्री। तो आपको यहाँ पे पूछा जा रहा है कि इंडिया का रैंक कौन सा है आतंकवाद से पीड़ित में, देखिए आतंकवाद से प्रभावित देशों की सूची में, क्लियर रहेगा। तो चलिए मिलते हैं बहुत ही जल्द नेक्स्ट और नए सेशन के साथ, बने रहिए चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। Thank you so much.